IRPC संस्था ने शुक्रवार को ठंड में ठिठुरते हुए लोगों के बीच कपड़ा के साथ मास्क का वितरण किया। बता दें कि IRPC संस्था ने लगातार गरीब एवं मजदूर लोगों तक राहत पहुंचाने का काम किया है। इस बार फिर संस्था के अध्यक्ष शादाब अहमद के नेतृत्व में ठंड के मौसम को देखते हुए बरवाडीह स्थित कर्बला मैदान और पहाड़ीडीह में सभी समुदाय के गरीब एवं मजदूर लोगों को कपड़ा और मास्क दिया गया। इस दौरान लोगों ने इस कार्य की खूब सराहना की और इन्हें दुआएं भी दी। मौके पर लोगों को कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन से बचने को लेकर जागरूक भी किया गया। इस बाबत संस्था के अध्यक्ष शादाब अहमद ने बताया कि इस प्रकार का काम जो गरीबों की मदद करता है, इस्लाम में बहुत महत्व है ऐसे कामों का। और इन्होंने कहा कि इस प्रकार के कार्य करने से समाज में भाईचारा एवं एकता भी बनी रहती है। इस कार्यक्रम को सफल बनाने में हाजी रिजवान अहमद, हाजी आफ्ताब अहमद, संस्था प्रबंधक इमरान आलम, मीडिया प्रभारी गुलाम मुस्तफ़ा, फशरुद्दीन, शाहबाज आलम आदि लोग उपस्थित थे।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह आज बरवाडीह में IRPC के ज़रिए हम लोगों ने क्लोथ डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोग्राम रखा जो कि बहुत ही अच्छा रहा और जिसमें लोगों ने पार्टिसिपेट किया, लोगों ने हिस्सा लिया। और अल्लाह ताला जिस तरीके से कुरान में हमको फरमाते हैं कि हमें लोगों पर के साथ भलाई करना है, भलाई का काम करना है, इंसानियत का काम करना है। और साथ ही साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी फरमाते हैं सुनन अबू दाऊद वॉल्यूम नंबर 3 हदीस नंबर 1504 में कि तुम ज़मीन वालों पर रहम करो, अर्श वाला अल्लाह ताला तुम पर रहम करेंगे। और भी हदीसें हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इससे जब पूछा गया कि सबसे अच्छा काम कौन सा है तो उन्होंने कहा कि लोगों को कपड़ा पहनाना, उनका भूख मिटाना और उनको कपड़ा पहनाना। तो इसी के तहत हम लोगों ने आज ये क्लोज डिस्ट्रीब्यूशन का प्रोग्राम रखा और इंशाअल्लाह आगे भी हम इस तरीके के काम करते रहेंगे। हमारा ब्लैंकेट डिस्ट्रीब्यूशन का भी प्रोग्राम इंशाअल्लाह हम लोग इस ठंड में करेंगे। तो आप सभी से हमारी ये गुजारिश है कि हमसे जुड़ करके इस काम में आप भी सपोर्ट करें।